question number 161 evaluate 102 into 104 by using a suitable identity तो हमें इस 102 और 104 को हमें इनका product find करना है और इसके लिए हमें algebraic identity use करके solve करके इसको दिखाना है तो हम इस 102 को expand कर लेते हैं यह 100 प्लस 2 और इस 104 को हम लिख लेते हैं 100 प्लस 4 और अब हम इसमें चेक करेंगे कि कौन से identity इसके लिए suit करेगा तो यहां पर use होगा क्योंकि इसमें first वाले में identical value है 100 और second वाला दोनों का different है तो इसमें use होगा यह we know that x plus a multiplied by x plus b equal to x square plus a plus b into x plus a into b तो इस identity को अगर हम यहां पर use करेंगे तो जहां जहां एक्स होगा वहां पर 100 पूट करेंगे और जहां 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 यह है वहां पर 2 और b के जगह पर 4 तो यहां पर हम पूट करेंगे इनको तो यह होगा 100 whole square plus a की value 2 है और b के 4 और x के जगह होगा 100 2 into 4 equal to 100 का square होगा 10,000 और यह 4 up to 6 into 100 plus 4 to 8 so 100000 plus 600 plus 8 so equal to 10608 which is the required answer